माता जी कि साधी किसी और से हो गई माता पितार को भगा दिया करते थे और साथ एक बाल्टी पगड़कर पब्लिक टॉल्ट में जाते आपकी जान पर भी यह चीजें आपके भारे पर सकते हैं आपने ऐसा किया तो क्या क्यों खुद से कर रहों को उम्मीद हैं तो जीत जाओगे अगर की दुनिया से उम्मीद है तो टूट जाओगे नौ से भी जादा वर्ल्ट रिकॉर्ड बनाने वाले दुनिया के नंबर वन यूड़ीव चलाने चलाने वाले इंसान के बारे में आज हम बात करें कि जिन्होंने से कंपनी को लिए के बाद आज इंडिया की निमबर वन बिजन कंपनी बड़ा बिजन्स कंपनी नाम से ख़़ा करने के बाद सेकड़ अवाब रिकॉर्कनेशन और सार्व अपना नाम बढ़ाने के बाद क्या वह जरनी उनकी इतनी आसान रहा था आज अंसुनी कहानिया अ बिजनस टाइकुन बनाया, आज आपको इस वीडियो के अंदर वो सारके सारी चीज़ें पता चलेंगी, महज धाई साल के अंदर, इनके पता जी का देहान तो हो गया, माता जी की साधी किसी और से हो गई, बच्पन में जब पडोसियों के बच्चों के साथ खेलने जाया करत बच्चे के लिए बच्पन सही इतना क्रिटिसिजम, इतना भेट भाव जलने के बाद बच्चा कैसे अपने आपको मजूद बना पाया होगा, उस एज के अंदर माता पिता ही उसके सबसे बड़ी नीव होती है बच्चे के आगे बढ़ने के लिए उस एज के अंदर उसको पढ़ाए का उन्हों लगातार आगे बढ़ाया, बच्पन में जब वो स्कूल कॉलिज के अंदर थे तो बच्पन में ही ट्रैफिक सिग्नल में जाकर जब वो कॉलिज के अंदर थे अपने पढ़ाया खर्चा निकालने के लिए डिक्स नरी जाकर बेचा करते थे रूट के पांच अपराल 1982 को जन्मे नवाओं के सारे लखनों के अंदर बच्पन सही बंदरजी का स्पोर्स में काफ़ जाधा इंटरस्ट था बच्पन सही थाई थाई बॉक्सिंग में और साथे फुटवाल में इन्होंने बहुत अच्छे लेवल ने खेला नैसनल लेवल तक भी ये खेल में पहुंचे और इतने सारे मेडल जितके आया करते हैं जब घर आता थी बिंदरजी बताते हैं कि मेरा जो चटा का लडगा था वह हमारे ज़ुटे उनको वह मेडल बाटा करता था यह तुब भी पकड़ तूभी पकड़ च्बर तूभी पकड़ य संटे मेडल जीटके आया करते हैं तो बहुत अच्छा है इन्होंने इस्पोर्स में कहला उससमें जाने सांथ बच्छमन सही बिजनस को लेखे वी से कुछ पैसे मेरे पास आये करते थे उससे पढ़ाय का खर्चा निकाला करता था अपने होस्टल का खर्चा निकाला करता था उसके बाद जब बिंद्रा जी ने कॉलेज खत्म करने के बाद बिंद्रा जी ने की पढ़ाय सुरू कि उन्हें अपना खुद का एक बिजनस टार है और आपके बच्चे को घर के अंदर आके पढ़ा कर चला जाता है तो बिंदर जी क्या किया किया एक डिन दे दिया नीची एक बंडर में यहा चलाने लगे एड चलाने के सांसर नहीं एक बंडा कर लिया जो वहां से आई कॉल को उठाएगा बात करेगा और जो इस्टुटेंट है उससे वो उसकी होम टेशन को फिक्स करवाएगा उनके पैरेंट से और उसके बाद यहां से एक ही टीचर को भेजेंगे लेकिं बिंदरा जी ने यह सोचा कि अगर मैं खुद टीचर बन जा तो इन्होंने क्या कि आपने आजू-बाजू के 10-12 टीचर को पकड़ा और उनके साथ टाइप कर लिया अब यह क्या करते थे कि वहां से जैसे कॉल आई यहां पर एक बंदने कॉल उठाई कॉल फिक्स की और यहां से इन्होंने टीचर को भेज़ दिया उस स्टुडेंट क अंदर क्या होता कि आपका खर्चा कम लगता है अगर मैं क्लासिस देना पड़ेगा उसके बहुत पैसा चोहिए बहुत सारे टेबल कुर्सी हैं बहुत सारे इक्वेंट मुझे लेने पड़ेंगे तो पैसा लगाना ने चाहूंगा तो मैं होम टूसन का कॉंसर्ट करता हू बहुत ज़्यादा पैसा लागों रुपे की इनको नीड हुई तो उस वक्ते इनका पैसा नहीं था और टूसन बिजनस से कुछ हजारों में इंकम आया करते थी चूंकि टीचर को भी देना होता था और खुद के खर्दे भी चलाने होता था और साथ में साथ जो कॉलिंग क करने वार थे नहीं का परिवार निके पास था कि माता पिता पहले ही इनको चूड़कर जा चूए थे पिताजी का दिहांत हो इसारी किसी और से होई और किसी बैंक से जाकर ले नहीं सकते था जो ने आपको डॉक्मेंट चाहिए जो उनके पास थे नहीं तो जब यह मैंजमेंट के पढ़ाई करने नहीं जा सके बहुत मस्सकत की मेहनत की लेकि इतना पैसा पाना बहुत जादा मुस्किल था कम पैसा होता कुछ लाख रुपय होते एक दो लाख रुपय होते जुटा लेते ले फिर्भी स्पोर्ट से सिस्क्राइब से की स्पोर्ट की एक बार जीत खर वहते हैं तो ऊश्ट मिलती है तो उससे कशले काः डिशेव के खत्म करने के बाद आसपास ना तो पिता जी अब बहें इनके सांते नहीं के साथ है और नहीं उनके साथ है आगई की जीवन जी सके तो जब इन्हें आसपास कोई भी नहीं दिखा तो नोने भगवान की सेटारा करने रिया और यह पिर जाकर इसकार सेक्वन कर लिया वहां जाते चेंटिंग करते सोभे उड़ते बतन करते विक्षा मांगते, मुंडन कर लिया, धोती गुर्थे में रहते, उबला खाना खाते, लोगों की जाके सेवा करते, इस सारे कामें करने लगे, तो इन्होंने बिल्कुल सांसादक जीवन से अपने आपको आध्यातक जीवन में डाल दिया, और वहाँ पर बिंदर जी का नाम आप इसे 95% लोगों को पता ही नहीं होगा, बिंदर जी का नाम इसकौन के अंदर वेडू माधो परफुजी था, और वहाँ भी इनके बहुत चर्चे हैं, आज भी इनके ग्रूप के जो लीडर हैं, जो इनके साथ की वहाँ के लोग हैं, वो बताते हैं, कि बिंदर जी अक इनके संसे को बात करने की चमता मेरे अंदर आ गई आ गई, अपने आपको कहा बी कन्ट्रोल करने माइन को साफ करते रहा, चूंकि इतने तेज बस्तमन से इतने शाप कि किसी को भी बात करके कंट्रोल में करने की ताका दाने के पास आ चुके थी और बहुत अच्छा वहां भी करने लगे लेकिन उसके बाद जब इन्होंने भागवत गिता का पाट इस्कूल में जाकर देने लगे, लेक्टर जाकर देने लगे, कॉर्परेट के अंदर जाकर ये पढ़ाए को भागवत गिता से जोड़कर लोगों को सिखाने लगे तो उनके गुरू ने देखा, कि ये लड़का आज आध्यात्मिक जीवन में इतना कुछ सिखा रहा है, इतना कुछ बता रहा है, उतना कुछ सीख चुका है, अगर ये सांसरक जीवन में चले जाएगा, अगर ये आध्यात्मिक जीवन से निकल का सांसरक जीवन में चला जाएगा, आध्यात्मिक जीवन को और सांसरक जीवन को दोनों को मिक्स करके अगर लोगों को बताएगा, तो ये बहुत अच्छा कर सकता है, इन्होंने बुढाया, कि मैड़ो मादो परभू इधर आओ, अब बैठो मेरे सामने, तो उन्हें का जी प्रभू जी बताईए, उन्हें ने का एक आधे से, मैं क्या मानो के, उन्हें का जी बताईए, गुरु की बात मानने के लिए मैं कुछ भी करने को त्यान हो, उन्हें कहा, कि देखिए आप लेक्ष्य बहुत अच्छा देदे दे जाएगे, तो आपकी ग्रोफ सांसर जी बहुत जाएगी, तो आप यहाँ पर रहेंगे तो आप लिमिटेड लोगों को सिखा पाएंगे, लिमिटेड लोगों को आप सिख्षा दे पाएंगे, लेकिन इस भाउल गिता को लेके जाएए, इसमें से बिजनस के लेसन निकाले और लोगों को जाकर सिखाना स्टार केजिए, लोगों को जाकर ग्यान दीजिए, तो बिंदर जी ने अपने ग्रू की मुझ से निकल भी बात को अपने दिल से लगा लिया, और बाहर निकल कर 2013 में अपने ग्लोबल एक्ट नाम से कंपनी के सुरुआत की, ना तो इनके पास और अब जो से चमकाया और लोगों को जानते थे और लोग इनके पास आने लगे और बैठे लगे, लगे जब इनके बास इंटर्वीakes लेड़ने लेगे, लेकिन आने के बास के लिए लोग आते थे, आप आने के बात क्या होता है, ऐसा करेंगे तो योग इना बादा पर बदात था ठीक है सर में आपको पडिए कि माँगा और काम करेंगा दिसकी होचा होका होगा ले रहा होता है थीकर जोब करने है थीक आप cereal बताएंगो थी वैसे लोग थी अगर क्योंकि मुझे अच्छे लोग चाहिए तो अच्छे लोग ऐसे नहीं आएंगे मैं ऐसे लोगों को पकड़ूंगा जिनको 5-6-7 मेहने का किवल जुगार चाहिए वो किवल अभी सीखना चाहते करना चाहते हैं और उसके बाद जैसे उनको पकड़ना चाहिए जो 5-6 मेहने के के वाद जॉग करना चाहते थे क्यूंकि बिंदरजी को पता थे इनको दिखाकर मैं अच्छे लोगों को लेकर आँ अगर टिक गए तो मैं इनको दिखा दिखा कर दिखा कर कि कोकि लोग दिखने चाहिए कि किसी कम्पनी में काम हो रहा है तो 20-25 लोगों को इनी उनों हैर क जाके एक public toilet था और public toilet की हारत आप जान सकते हो कि कैसी होती है ना तो उनके रखवाले करने वाला होता है ना है उनके कोई सभाय करने वाला होता है तो बिंदाजी ने सोचा कि अगर इनको मैंने अच्छा experience नहीं दिया अपने employee को तो इसे छोड़कर भाग जाएंगे अगर इन बिंदाजी ने कहा कि मेरे पर और वास्रूम नहीं है public toilet है अब करूं तो करूं क्या तो बिंदाजी ने एक time schedule बना दिया कि आपको इतने बजे ही आप जाकर वास्रूम जाकर यूज कर सकते हो यह आपका जाने का time है तो बिंदाजी क्या करते थे चुप चाप ऑफिस से बा बात जाकर ऑफिस जाकर बैट जाया करते थे जब टी टाइम और लंच टाइम हुआ करता था तो इंप्लॉय को वहां पर साफ और साफ सुत्रा टॉलेट मिला करता था और बिंदाजी का जादा कि किसी को बिमारे नहों जाए क्योंकि लेडिस को बहुत सारे बिमारे हो सकती गंदे टॉलेटी की वज़सी तो पहले जाके साफ कर दिया करते थे ऐसी जरनी आगे पड़ी आपको मजदार भी और सीरेस कहानी को सुनाता हूं एक बार क्या हुआ अब बिंदा जी का ओफिस चलो ठीक ठागया लोग आने लगे और बिंदा जी ने दूसरा ओफिस भी ले टैंकी भर हो तो 2-3 गंटे बाद हो खत्म अब बिंदा जी ऑफिस है बिंदा जी ने देखा कि वह पाने नहीं है पाने आने रहे उपर जाका देखा तो टैंकी खाली है अब वहां देखा तो पाइब लीग है अब प्लंबर को बुलाएंगे वह आएगा ठीक करेगा तो सा कर दो लोगर टो से तुरत दूर थी वहां जाकर टैंके टांकन खुला वहां बाज डाली और से निकाल निकाल अगर उसमें पाने लेंगे अब यह अब कर सब्सक्राइब आघर उनको आप गोलते यह ऐक कंपनी खराब है एक कंपनी डूबने वाली यह सांसा ठोगी निकलन वाली है कमने डूबने वाली है इस तरह से इंप्लॉई जो होते हैं उनको सटिस्फेक्शन लेवल तर लेकर जाने के लिए बिंदा जी ने टॉलेड भी साप किया टैंके में पाने में डाला जूकि संघर्स करने से जो इंसान पीछे नहीं हड़ता वही एक दिन इंसान बुर बड़े गलती क्या हो गई और यह कहाने आपको बड़ा इंस्पायर करेगी और कहाने 95% लोगों को पता नहीं है यह कहानी यह है कि जब बिंदरा जी 2016 के अंदर अब ट्रेनिंग इंडिस्टी के अंदर है और अच्छा काम चलने लगा और बहुत सरे लोग जानने लगे तो अपने ट्रेनिंग को कैंसल कर वा रहे हैं आपके साथ काम नहीं करना चाहते है और अप बिंदरा जी ने उनके ही बलबूते पर उनके ही काम को करवाने के लिए 100 लोगों को हैर कर लिया अब बिंदरा जी संकटे में आ आ गये क्योंकि कंपणी का नाम बरबाद हो गया अब ने का है में सबस्दिए बलाइप बलूते की बिंदरा जी हमेशा अपनी सेलरी को टाइम पर पर पे के का बादे हरे मेहने की हाज जुरू के धनिवाद किया कि हम आपको अभी अब और नहीं देख सकते हैं कि हमारे पास अब इतना काम नहीं है लेकिंगे बिंदराजी ने खुद को दुबारा से रिविल्ड किया क्योंकि भावल गिता का ग्यान इस्पोर्ट्स की जो उनकी छमता थी उस समय जो नहीं खेला था वहां से उनको बहुत बड़ी दुबारा से बाउंस बैक करने की हिम्मत मिली चूँकि बच्पन से ना तो उनका कोई फैमिली बैग्राउंड था और नहीं उन बड़ाबॉसनिस.com उनकी कंपनी है वह आज भी 300% की ग्रोश से वह आगे बढ़ रहे है क्योंकि किसी भी कंपनी को नहीं हम जज नहीं कर सकते है दो त्री मेहने के अंदर हर एक कंपनी का एक फाइनशल येर होता है कि 6 मेहने खराब गए तो जरूरी नहीं कि जरूरी नही है आज वह 300% की ग्रोश से आगे बढ़ रही है जरूरी नहीं है कि आप एक बाल फेल होगे तो बार बार फेल होगे हो सकता है आप दुबारा से बांस बांस बाकर करके खुद को आगे बढ़ा पाओ लेकिन बर्मचरे जीवन को जिया भगवत गिता का ग्यान लिया और इस बिंदर जी को बिश्च्ट बता रहा हूं हमारी श्ट्रगल थे इनके सामने एक जीरो श्ट्रगल है क्योंकि इतनी श्ट्रगल कंपनी का प्रजक्ट छूड़ गया मातापता का साथ चूड़ गया घरवाले कोई नहीं डिस्टनरी बेचने पड़ी कंपनी के प्रजक्ट फेल हो गई तो उसने बिजनस खतम हो गया एडविसन नहीं हुआ और सारे साथ वो फैसिलिटीज नहीं मिल पाई बच्पन से जो फैसिलिटीज इनको मिलने चाहिए थी तो खुद को रिबिल्ड किया और दुबार से अपने कंपनी को जे करवर देकर दुबार से आगे क्योंकि खुद एक इंसान जिसके साथ आप जोड़े हुए उसने जब इतनी इस्टेकल की है तो आपके पास को एक्सक्यूस देने का मौका नहीं होता क्या उस इंसान ने आपको वहां से बिल्ड किया जहां लोग आत्महत्या कर लेते हैं खुद को बरबात कर लेते हैं ले उन्हें जाके बताया कि हमको एक कंपनी का ओडर में लाग का मिला उडर तो नहीं ने का सर पांस लाग का मिला है तो नहीं ने का ठीक है चलोड देखते हैं क्या होता आगी तो बिंदरा जी और उनके जो मैंजर थे वह दोनों साथ-स उस कंपनी में जो जूते बनाने वाले जिसका इन्हें ओर मिला था तो वह जाने का बाद उनके मैनेजिंग डिरेक्टर थे उनके बाद जाकर बिंदा जी ने जाकर उसे बात करने श्टार की तो बिजनस के अंदर ना एक एक फॉर्म करना होता जिसको बोलते है नाइस अनलेसिस नीड इंटरस कंसर एंड एक्सप कर रही है कि हर और इनकी घ्रोफ होथी है 20 से 25 प्रतिस्लिख और पर रहाती है हर बार थो विए जबे प्रक्षिस पर नेखिशन को देखा फिर उसकी production को देखा, उनके team को देखा, फिर उनके जो distributor थे उसको देखा, फिर उनके supplier थे उसको देखा, उन सब को देखने के बाद बिंदा जी ने कुछ problem को पकड़ा, कि इनके sales कैसे और exponential growth इनकी और हो सकती है, तो बिंदा जी ने बड़े intelligent के साथ, जो managing director थे उनके लिए उन्होंने का सब देखो, आपकी company, for example, 100 crore का business कर रही है, आपकी company 100 crore का business कर रही है, और हर बार आपकी company 25 से 25 परतिस की growth कर रही है, निकि हर बार आपके ने अगर मानले जी इस बार आपने किया 100 crore, तो अगले बार आप करते हैं, 120 crore, 125 crore, अगर आपको मैं training देता हूँ, आपकी जो ये growth 20-25% हो रही है, हम 30-30 परतिस को और बढ़ा देंगे, मानले जिए आपकी company ने इस बार किया 100 crore, तो अगले 1-2 मेने के अंदर आपकी company 110% 30 crore का business extra करेगी, और गारेंटी के साथ हम बोलता हूँ, तो managing director ने बोला, जी वो कैसे करोगे, तो बिंदर जी ने कहा देखो, आपकी company आज अच्छा का सा perform कर रही है, आपकी sales बे अच्छे आ रही है, अच्छा business आपका हो रहा है, आज की company अच्छे लेवर पर जा रही है, लेकिन इसको scale करने के लिए आपको नहीं strategy चीए, आपकी company में में गैप पकड़ लिए, कि आपकी company में गैप कहां पर तो वो 20 क्रोड में आप 30 क्रोड और जोड़ दो, तो आपकी company हर बार multiply करेगी कितना, 50% का हर बार आपका revenue बढ़ेगा, 30% मैं आपको वादा कर रहा हूं, लेकिन ज़्यादा ही बढ़ेगा कम नहीं, तो जो managing director था, नहीं दिमाग लगाया, कि अभी हम कर रहे हैं, ठीक है, 120 20 क्रोड का हम धंदा कर रहे हैं, हर मैंने हमारे जो company है, 20 क्रोड का धंदा एक्ष्टा कर रहे है, अगर ये इंसन ट्रेनिंग दे लेता है, और हमारी company 30 क्रोड का business एक्ष्टा करती है, तो अच्छी deal है, तो managing director ने कहा, ठीक है, मुझे आपका deal मन्जूर है, लेकिन पैसे कि इसने चार्ज करोगे, तो बिंदा जी ने कहा, पांच क्रोड लोगा खाली, managing director ने थोड़ा सोचा, तो उसने का, ठीक है यार, भाई, मैं अगर पांच क्रोड दे रहा हूं, तो हर मैंने 25 क्रोड आभी रहे है, और ऐसा ने की एक बढ़ता रहे हैं, हर मैंने बढ़ता रहे प्यार सा समझाते थे, पहले भी जब इसकौन का अंदर थे, वहां से बहुत तगड़ी, आज भी बिंदा जी का चर्चमा आज भी है, तो बिंदा जी ने उसको समझाया, बताया, और managing director पो बताने के बाद, उस पांस लाकी डील को पांच करोड का कर दिया, जो पांस लाकी ट्रेनिंग थी, उसको पांच करोड का कर दिया, तो इस सोटी की एक छोटी से सबलता के कहानी है, इनिसली स्टेज के अंदर, आप खुश सोचो, पांस लाकी डील को पांच करोड में करवट करना, कितना confidence चाहिए, बोलने के लिए, वादा करने के लिए, और गैप को पकड या का वेक्राना चाहिए, एक बार की होबागा, बृधवार की साम को, गाज यावाद के अंदर, अब बेंदा जी की का हुआ, सौंभार के सुपह मॉनिंग तविट खराब होगी, तो बिंदा जी को डॉक्तर ने कर दिया, आपको यापी यापको बहुत जाला सी थीरियस ह तो नेक्स जब डॉक्टर आये चख़ आपको चुछ नहीं कर सकते हैं आपको और रुखना पड़ेगा सामता हम देखते हैं आपको अग्छेन अब मुझे बुद्वार की साम को गाजया वाज कंदर मुझे इमेट करना है तो मैं आज और रुक जाता हूं तो बिंदा जी रुक गई ठीक है कोई बात नहीं तो साम को डॉक्टर वापस आया उन्हें का जी नहीं हम तो आपको डिस्टार्ज नहीं कर सकते क्योंकि आपको इस्तेपद्वाद सीरिस हो गई है कि कंडिसें खराब हो गई तो बॉड़ी हो ज्यादा लूज होने लग गई और अइनर्जी दो खतम होने लग गई तो बिंदा जी बड़ी प्रसान होने लगई तो बिंदा जी ने कहा है कल में साम को इवेंट है और मैं आज हॉस्टिल के इंदर भड़ती हूं जवान खराब हो जाएगी और नाम बड़ा खराब हो हो सकता है तो बिंदा जी ने कहा यह बड़ी घ्लवडर हुई अब साम को इवेंट है 4 बजी अब बिंदा जीन क्या क्या डॉक्तर बेंठी बुलाया डॉक्टर रहा हो रही है इन्दों ने कहां आपको अपने अपने हॉस्पिडल को बढ़ा करना है उजने का में पर होाई जाओंगा दो घंड़तमारा मैं मैं वापसा जाओंगा औ दुवारा से उसके उसके ना गरतिए पौँ अग्शने भिलावित करणा मां कर दिया तो ऑपकी जान पर भी आटा सकती है तो बिंदा जी ने खा कोई बात नहीं, मुझे अब हॉस्पिटल से एंबुलेंस में भीजवा दो, मैं दो घंटे जाके मैं इवेंट करूँगा, वापस आजाँगा, डॉक्टर माना नहीं पहले तो, बड़ी मुस्कुल से मनाया, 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 तो डॉक्टर मान गया, आजे बाद में बिंदा जी ने अपने ड्रिप निकाली, ड्रिप निकालने के बाद, दो घंटे का पावर्फो सहसंदिया, एनर्जी के साथ, तबित खराब होने के बावजूद भी, उसके बाद वापस हॉस्पिटल से, वापस एंबुलेंस में बैट कर वापस आपकी जान पर भी यह चीज़ें आपकी भारे परसकती हैं, आपने ऐसा किया तो क्या गयों, तो बिंदर जी की बात है, बिंदर जी की जो लाइन है, वो आपको मैं बोलना चाहता हूं, इस देर को बड़ धियान सुना, बिंदर जी बोले, मेरी तब्यवित तो दो दो ती टीम की एनरजी, बिंदलाजी की जितने भी टीम में मरते सब की एनरजी हाई हुई हाई होने का सांसर बहुत ज़ाँ इंस्पायर भी हो कि हमारा लेडर ऐसा करना जानता है अगर हमारा लेडर इतना पैसिनेट है तो हम भी काम करेंगे और उसी का result आद देखने को मिलता है कि बड़ा business.com जो उनकी company है 300% की growth rate हासिल कर रही है हर बार 300% की growth से आगे बढ़ती है और इंडिया की number one एक ऐसी company है एड़ोटाग industry के अंदर जो 300% से आगे बढ़ रही है business field के अंदर अगर आपको अपने life में commitment हासिल करनी है जिंदिगी में अगर आपको मजबूद बनाना है business हासिल करनी है तो अपने commitment पे हमेसा खड़े रहें अपने आपको हमेसा build करें और अपने commitment को कभी भी न चोड़ें तो कि एक बार अगर भरसा तूड़ गया अगर ट्रस्टूड गया तो हमें सब खत्म हो जाता है दोबारा वह भारासा हो ट्रस्ट डुबारा कभी नियुक्त पाता तो अपना पड़ेगा। तो अपने company की 7-8 email id बना दी और अलग-अलग email id से अपने जो client थे उसको message क्या करते थी कभी sales team बन कर, कभी follow up team बन कर, कभी content team बन कर, कभी payment team बन कर, उसे बात क्या करते थे सामने लग का customer होता था, उसके mind में बड़ा impression पड़ता था, वह बत तब इतनी बड़ी company है इतने department एक साथ बात कर रहे हैं, वहाँ पर department बात नहीं कर रहे होते हैं, वहाँ पर individually बिवेक बिंदाची खुद बंद भी खुद करना होता है, खुद टॉले भी साफ करने होते हैं, खुद टैंकी में पानी बढ़ना होता है, क्यूकि सारे काम इंडिपेंडेटरोली एक टाइम में आपको independent हो पाते हो यहीं, तब ही जाके life में आप काम आप हो पाते हो, क्योंकि बिंदर जी से बोलते थे बुद्र बूद्र युक्ण टे दाल रहे हैं घृ एक पूंदर में ऑनारी हो सकतीड विद्रुंण बंदर दी बूद्रम को युटा यू तो होता कィया है सुरुवात हमेंसा जीरो से हुथी है मैंने भी जब सुरू किया था चुर्वात हमेंसा जीरो से होती है लेकिन आज आज आप देख सकते है 18 मिलिएन सब्सक्राइबर इंडिया का नम्बर बीश्ल का नंबर ब HIVश्व का नमबर वन यूकुप चैनल हो जाते हैं उनके टीम मेंवर के वज़े से काम नहीं करते हैं वीडियो नहीं बनाते हैं तो साइध आज हो साइध इंडिया में इतना बड़ा इंपक्ट क्रेट नहीं करते हैं लाखों लोगों को आज इतने बड़ी एज्योकेशन नहीं दे पाते हैं इतना सस्ते में ने पहुंच सकता है उन 5 व्यू से आज 18 मिलियन का स्पुर्यवार बना सकता है आज 9 वर्ड रिकॉर्ड बना सकता है आज इतने सारे सेगड़ वाड जीए सकता है तो आप भी कर सकते हो मैं भी कर सकता हो दुनिया में हर को गो कर सकता है बेंदर जी की उपर पर परसनल लाइक की आपको बना कर दे दूँगा नीचे मुझे comment box में जूरू बताना और साथ साथ और कौन से topic पर आपको कौन से case study है किस इंसान के पड़ा देखना चाहते हैं मुझे नीचे comment box में जूरू बताना मिलते हैं आपसे बहुत जल चैनल को subscribe कर लेना Instagram में follow कर लेना तक तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद